Hello everybody, welcome to Step Up Lives. आज का वीडियो है कि क्या अपनी टैक्स रेजीम को इस साल के लिए आप किस तरीके से सेलेक्ट करें। काफ़ी सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि अगर आप हमें एक डिफरेंशिएशन, एक लाइव डेमो दिखा सकें कि किस तरीके से टैक्स रेजीम्स वर्क कर रही हैं। New Tax Regime और Old Tax Regime एक पूरी तरह से मिस्ट्री बन के रह गया है कि क्या डिडक्शंस हैं, क्या फॉर ऑप्शंस हैं, आपको कौन सा बेनिफिशियल है, सब कुछ वीडियो के अंत तक हम लोग जानेंगे। आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि अगर आप इस वीडियो को अंत तक देखते हैं तो definitely like, share and subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। आज की वीडियो में हम जानेंगे नए टैक्स स्लैब्स क्या हैं, पॉसिबल वेज ऑफ डिडक्शंस क्या होते हैं टैक्स में, क्योंकि अगर वो जानेंगे तो ही वो जो एक्सेल शीट है जिससे आप खुद सिलेक्ट कर पाएंगे कि आपके लिए कौन सी टैक्स रेजीम बेहतर है, आप बता पाएंगे। क्या आप नए टैक्स रिजीम और Old Tax Regime में वीडियो गेम खेल सकते हैं, आगे पीछे कर सकते हैं या नहीं, वो भी हम आपको बताएंगे। और नए साल के लिए क्या डिफ़ॉल्ट ऑप्शन गवर्नमेंट ने चूज़ कर लिया है आपके लिए, अगर आपने ना भी चूज़ किया हो तो गवर्नमेंट ने ऑलरेडी आपके लिए चूज़ कर रखा है, अगर आपको चेंज करना है तो वो आपको उन्हें बताना होगा, राइट। तो let's quickly get into the first and foremost important thing कि अपने पास क्या टैक्स स्लैब निकल के आ रहे हैं 23-24 फाइनेंशियल ईयर के लिए, जो कि रेलेवेंट है हमारे new as well as tax old scheme के लिए। फटाफट देख लेते हैं, स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा होगा येलो में ओल्ड टैक्स स्लैब्स और ब्लू में आपके पास new tax slab नजर आ रहे हैं। क्लियरली देखेंगे 0 टू 2.5 लैक्स के लिए टैक्स रेट 0 है, 0 टू 3 के लिए 0%, 2.5 टू 5 लैक्स 0% है, only if your total taxable income is less than 5 lakhs. अगर उससे ज्यादा हो रही है तो 2.5 से 5 लैक्स के लिए 5% आपको देना होगा। न्यू में अगर आपने देख लिया, ओल्ड देख लीजिए। अब आप new tax slab के हिसाब से देखेंगे 0 to 3 0, 3 to 6 again 0, 3 to 6 lakhs 5% only if your total taxable income is less than 7 lakhs. तो यहाँ पर जो क्लॉज है, अगर आपकी 7 लैक्स से कम है तो ही आपके पास वो लोअर वाले अप्लाई हो जाएंगे। फटाफट देख लेते हैं, 6 टू 9 लैक्स में 0% टैक्स लग रहा है। अगर आप 5 टू 10 लैक्स देखेंगे ओल्ड स्कीम में वो 20% पर है, 10 लैक्स के ऊपर 30%। और यहां पर देखिए 6 टू 9 लैक्स 10%, 9 टू 12 15, 12 टू 15 20% और मोर देन 15 लैक्स का जो सेक्शन है उसी पर 30% लग रहा है। तो ये यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जा रहा है समझने के लिए कि जो अलग-अलग स्लैब्स बनने से क्या हमें फ़ायदा होगा या हमें नुकसान होगा, हमें ओल्ड सिलेक्ट करना चाहिए या न्यू। फटाफट देख लेते हैं। उससे पहले before you go to our Excel sheet, it is very important for us to understand कि आपके पास डिडक्शंस लेने के लिए क्या-क्या ऑप्शंस है, बिकॉज ये जो नई और पुरानी टैक्स स्कीम्स निकल के आ रही हैं ये इसी लॉजिक पर बेस्ड हैं कि कितना investment in terms of deductions आप कर पाते हैं, तो ही आप राइट स्कीम सिलेक्ट कर पाएंगे। फटाफट देख लेते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की ओर बढ़ते हुए कि जो पॉसिबल डिडक्शन ऑप्शंस हैं वो क्या हैं। पहला है एटीसी यानी प्रोविडेंट फंड, आपका होम लोन का प्रिंसिपल, एलआईसी, वीपीएफ, इसका जो भी आप करते थे अब तक सेविंग 1.5 लैक्स अंडर 80C आप कर सकते हैं। तो इसे हम एक डिडक्शन का सेक्शन देंगे जिसमें आपने 1.5 लैक्स तक सेव कर लिए। फिर आते हैं 80D का सेक्शन, जहां पर आप होम लोन अगर आपने ले रखा है तो interest of home loan up to 2 lakhs आप सेव कर पाएंगे। ये बहुत ज़्यादा एसेंशियल है। अगर आपके पास होम लोन का इंटरेस्ट इतना ज़्यादा नहीं है तो ये बहुत ज़्यादा मेजर रोल प्ले करेगा, आगे वीडियो में देखते रहिएगा। स्टैंडर्ड डिडक्शन जो है 50,000 वो सबके लिए है। एचआरए के कुछ सेक्शंस हैं, साथ में 80D रिलेटेड कुछ सेक्शंस हैं जो हेल्थ रिलेटेड हैं, insurance related as well as maybe आप कोई चैरिटी करते हैं 80G रिलेटेड, वो भी सारे डिडक्शंस को आप एक जगह इकट्ठा कर लीजिए। साल भर में जो भी आप सेविंग एंड डिडक्शंस करते हैं उन्हें आप एक बार सेव कर लीजिए एक जगह पर, क्योंकि ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा आने वाली एक्सेल शीट में जाकर अपने टैक्स डिडक्शंस को कैलकुलेट करने में और साथ में जो नेट टैक्स निकल के आएगा उसको समझने के लिए। हम लाइव डेमो करेंगे, हर एक टैक्स ब्रैकेट के लिए एक एक करके डालते जाएंगे। फटाफट आगे बढ़ते हैं एक्सेल शीट की तरफ। ये जो एक्सेल शीट आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, मैं कोशिश करूंगा कि मैं इसे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूं सो दैट आप जो है अपनी वैल्यूज इनपुट कर सकें और अपने लिए एंड में कौन सी बेहतर है वो एक comparison कर सकें। फटाफट एक्सेल शीट में जाते हैं to understand. First and foremost 0 to 2.5 lakhs है अगर आपकी इनकम, तो अगर आप देखें तो 50,000 का आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल रहा है। जनरली ये रेंज में कोई एक्स्ट्रा डिडक्शंस, यानी जो भी आप, मैंने आपको बताया 80C की कैटेगरी, 80D की कैटेगरी में उतनी कोई इन्वेस्टमेंट्स करता नहीं है और करने की जरूरत भी नहीं है। आपके पास टैक्स स्लैब यहाँ भी जीरो है, यहाँ भी जीरो है। तो अगर आप यहाँ से ध्यान से देखें, अगर आप यहाँ पर आते हैं अराउंड 5 लैक्स तक, दोनों ही केसेस में ये बहुत ही हमारे लिए बेटर लग रहा है। अगर मान लो कोई इनसे ऐसे इंसान है जो 5 टू 6 लैक्स कमा रहा है और वो स्टैंडर्ड डिडक्शन क्लेम कर रहा है, उसका टैक्स जीरो हो रहा है। यहाँ पर देखिए दोनों ही कैटेगरी में आप कोई भी चुन लें, कोई दिक्कत नहीं है। अभी अगर हम समझने की कोशिश करें, किसी की सैलरी अगर 6 टू 7 लैक्स की रेंज में आती है और अगर उसने स्टैंडर्ड डिडक्शन 50,000 क्लेम किया है और अगर वो अब तक सिर्फ एक्स्ट्रा डिडक्शन 50,000 ही क्लेम कर रहा है, तो उसके पास अगर आप देखें तो टैक्स जो निकल के आ रहा है 22,500 और नई टैक्स स्लैब में उसे जीरो लग रहा है। Even if he made more investments, मान लो उसने 1.5 लाख का भी इन्वेस्टमेंट किया तो ही वो बोथ में आ रहा है, यानी कोई भी स्कीम आप उसके लिए एप्लीकेबल तब हो जाएगी जब वो कोई एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट यानी 80C 80D कर रहा है। और जनरली इस सैलरी रेंज में लोग इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करते क्योंकि उनके पास टेक होम ही काफ़ी ज़्यादा कम होता है। तो let's go back to this example. मान लो यहाँ पर उन्होंने 50,000 ही क्लेम किया है स्टैंडर्ड डिडक्शन का, तो अगर आप देखें तो new tax regime 6 to 7 lakhs वालों के लिए आसानी से एप्लीकेबल हो जा रही है विदाउट मच एडिशनल इन्वेस्टमेंट, जिसे हम एक्स्ट्रा डिडक्शन के नाम से दे रहे हैं। फटाफट देख लेते हैं 7 टू 9 लैक्स की। अगर मान लो अगर इस केस में अगर हम लोग ने फिफ्टी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट किया है तो कौन सी स्कीम बेटर निकल के आ रही है। अगर आप स्क्रीन पर देखें तो सेवन टू नाइन लैक्स के लिए भी अगर आपने कोई एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट नहीं किया, राइट, तो भी New Tax Regime बेटर निकल के आ रही है। बट इसको अगर हम फ्लिप करें, मान लो किसी ने 1.5 लैक्स या जो 2 लैक्स है उन्होंने अपना इन्वेस्टमेंट्स किया है या वो काफ़ी सालों से करते आ रहे हैं, मान लो हम एज्यूम करते हैं कि उस बंदे ने 1.5 लैक्स किया, तब भी अगर आप देखें तो New Tax Regime बेहतर निकल के आ रही है सेवन टू नाइन लैक्स वालों के लिए, क्योंकि देखिए उनका जो टैक्स है वो 42,000 है, यहाँ पर 35,000 है। फटाफट आगे बढ़ते हैं कुछ आगे के टैक्स स्लैब की तरफ देखने के लिए। मान लो नाइन टू टेन लैक्स तक आपकी इनकम है, यहाँ पर जो इनकम होती है उसमें generally you are expecting that somebody will be taking 80C का जो पूरा एडवांटेज है 1.5 लाख का उन्होंने ले लिया होगा, और अगर हम अज्यूम करें उन्होंने वो लिया प्लस 50,000 तो उनका डिडक्शन 20,000 के आसपास 2 लैक्स तक आ गया उनका। अभी भी अगर आप देखें तो नए और पुराने टैक्स रजीम में नया वाला बेहतर है। अगर मान लो इन्होंने होम लोन भी ले रखा है और अगर ये मान लो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के आसपास का डिडक्शन लेते हैं तो ही इनके लिए न्यू स्कीम पुअर है और ओल्ड में जाना चाहिए। इसलिए ये देखिए, ये जो डिडक्शंस का सेक्शन है उसको अगर आप ध्यान से देखें, you will realise the more investments you are making in the salary range of around seven to nine और नाइन टू टेन लैक्स की सैलरीज में, तो ही आपके लिए जो ओल्ड स्कीम है वो बेहतर है। अगर आप ऐसे इंसान हैं जिसने कोई इन्वेस्टमेंट नहीं कर रखे हैं और अगर आप New Tax Regime में जाते हैं तो डेफिनेटली आपके लिए बेहतर हो सकता है। फटाफट देख लेते हैं टेन टू ट्वेल्व लैक्स का सिनारियो। अब ये सिनारियो में भी मैं अज्यूम करूंगा कि बंदे ने अच्छे खासे इन्वेस्टमेंट कर रखे होंगे, जैसे 2.5 लैक्स तक उन्होंने इन्वेस्टमेंट कर रखा होगा। मान लो अगर आप अज्यूम करते हैं कि मान लो उनके पास होम लोन है और उन्होंने अराउंड 3 लाख तक का सेविंग कर रखा है, तो ही अगर आप देखें तो ओल्ड स्कीम आ रही है। मान लो उनके इन्वेस्टमेंट्स ही अराउंड 2 लैक्स तक हैं, अगर आप इस एक्सपेरिमेंट को देखें तभी भी ओल्ड रिजीम इनके लिए बेटर आ रही है अगर आप कंपेयर करें तो। As you go higher and higher, मान लो 12 टू 15 लैक्स का केस देख लेते हैं, यहाँ पर डेफिनेटली अगर इंसान 12 टू 15 लैक्स कमा रहा होगा तो उसने एटीसी का 1.5 लैक्स यानी 50,000 का डिडक्शन साथ में ले रखा होगा, साथ में home loan as well as other investments like NPS, HRA related investments उन्होंने लिए होंगे, तो मान लो उनका डिडक्शन आ रहा है 3 लैक्स का। 3 लैक्स के डिडक्शन में भी अगर आप ध्यान से देखें तो New Tax Regime बेहतर निकल के आ रही है। This can only be proved differently अगर मान लो इनके इन्वेस्टमेंट्स हमने बढ़ा लिए होते, अराउंड कर लिए होते 3.5 लैक्स तक। जनरली स्पीकिंग कोई भी इंसान जिसके पास 2 लैक्स का होम लोन इंटरेस्ट वाला कंपोनेंट ना हो, बहुत कम चांस है कि उसके लिए ओल्ड रेजीम यूजफुल हो पाएगी, क्योंकि अगर आपके पास होम लोन का इंटरेस्ट है 2 लाख का तो ही आपके लिए ओल्ड रेजीम बेहतर हो पाएगी। फटाफट देख लेते हैं मोर देन 15 लैक्स में हम अज्यूम कर सकते हैं इजीली उनके पास एक डेफिनेटली लार्जर होम लोन भी होगा जिससे वो अज्यूम कर पाएंगे एक बड़ा डिडक्शन। फटाफट ट्राई करते हैं, मान लो आपके सारे डिडक्शन मिलाकर 4 लाख जो मैक्सिमम ऑलमोस्ट यूटिलाइजेशन होता है वो करेंगे, तब जाके मोर देन 15 लैक्स के इंडिविजुअल के लिए ओल्ड रेजीम बेनिफिशियल है।
सो मोर और लेस इसका जो कंक्लूजन है ये निकल के आ रहा है कि अगर आप देखें, अगर आपके इन्वेस्टमेंट्स मान लो ज़्यादा नहीं है, मैं अज्यूम करके चल रहा हूँ ऑन एन एवरेज 2 लैक्स 2.5 लैक्स के आसपास अगर आपके इन्वेस्टमेंट्स निकल के आ रहे हैं, मोस्ट केसेस में अगर आप देखें तो न्यू रेजीम ही आपके लिए बेहतर निकल के आ रही है और जो भी इन्वेस्टमेंट्स आपने कर रखे हैं वो आप कंटिन्यू कर सकते हैं, बट न्यू रिजीम बेहतर निकल के आ रही है क्योंकि अगर आप देखें तो जो टैक्स ब्रैकेट है वो पूरी तरह स्प्लिट हो जा रहा है और आपके लिए कुछ-कुछ चीज़ें चेंज हो जा रही हैं। तो आपको अगर इससे बेहतरीन आइडिया मिला हो तो डेफिनेटली इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। फटाफट बढ़ते हैं दो और सवालों पर जो हमने वादा किया था हम आंसर करेंगे। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट कि if you are looking for a situation which is like whether you can switch, आप स्विच कर सकते हैं अगर आप एक सैलरीड एम्प्लॉय हैं और आपके लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ बन जाती है कि आप एवरी ईयर स्विच कर सकते हैं न्यू एंड ओल्ड रिजीम में, तो ये आपके लिए अच्छा हो जाएगा। एंड बाय डिफॉल्ट गवर्नमेंट ने New Tax Regime को रख दिया है डिफॉल्ट। अगर आपको Old Tax Regime के लिए अप्लाई करना है तो आपको डेफिनेटली अलग से फॉर्म भरना होगा, अपने ऑफिस के एचआर को इन्फॉर्म करना होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, आप तक यूजफुल लगा तो डेफिनेटली दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, क्योंकि मुझे लगा कि ये एक्सपेरिमेंट एज वेल एज आपके सामने एक्सेल में किया जाए तो बेहतर रहेगा। समरी में मैं कहूँगा अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट्स अराउंड 2.5 लैक्स टू 3 लैक्स के जो भी सेक्शंस निकल के आ रहे हैं, हमने देखे इन्वेस्टमेंट्स के सेक्शन में, अगर आप वो कर पाते हैं तो ही न्यू Old Tax Regime आपके लिए बेनिफिशियल हो सकती है, क्योंकि जो नया टैक्स रिजीम बनाया गया है उसका मेन आइडिया ही ये है कि even if you are not investing you would have more money in hand and you will be able to spend and drive the economy better. So if you like this video, then definitely comment your thoughts and share it with your friends. I'll try to put the link in the description for the Excel sheet. Thank you so much and bye bye.